हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? बढ़िया होंगे, आपकी स्टडी लगातार कंप्लीट हो रही होगी। मैं Prahalad Singh लेके हूं स्पेशली आज आपके लिए थ्री डोमेन सिस्टम्स। ये है three domain classification system, Carl Woese classification के नाम से भी इसको जाना जाता है। तो चलिए आज के इस लेक्चर क्लास में हम डील करते हैं थ्री Domain Classification सिस्टम। काफी बेहतर क्लास होने वाला है आपके लिए, आप इसको नोट्स बना लीजिएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक, कम से कम यहाँ पे 25 से 30 एमसीक्यू निकल के आएंगे एंड हमारे पास ऐसे कुछ टॉपिक आएंगे जो आप इसके पहले कभी नहीं जानते रहे होंगे। तो बने रहिएगा वीडियो के लास्ट तक ताकि हम आपको क्लियर करा सके पूरा पूरा थ्री Domain Classification सिस्टम्स को। तो चलते हैं, बढ़ते हैं आगे। उससे पहले बता दें कि यदि आप ये हमारा, अ, जो वीडियो है वो किसी के माध्यम से आपके पास पहुंचा है तो हम बता दें कि B.Sc के ऑल ईयर के ऑल कोर्सेस हमारी और टीम प्रोवाइड करती है आपको सौ रुपए मंथली में। यानी हम लोग स्पेशली 400 का एक पैकेज देते हैं तीन महीने का, ठीक, जिसमें हमको फर्स्ट पेपर आपको पढ़ाया जाएगा, सेकेंड पेपर पढ़ाया जाएगा, थर्ड पेपर पढ़ाया जाएगा। यानी आप पूरा पूरा lecture classes, exam support, doubt classes and recorded video का पूरा अनलॉक बेनिफिट उठा सकते हैं हमारे साथ। कहां पे मिलेगा ये सब? ये सब मिलेगा आपके अपने ऐप यानी VNR Classes के। तो ये ऐप आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। आप यहाँ पे हमारे ढेर सारे कोर्सेस में एनरोल और बेस्ट स्टडी कर सकते हैं। और ये आपका प्यारा यूट्यूब चैनल, आप इसे शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। सब्सक्राइब की रेट थोड़ा सा कम है, आप जिसको भी शेयर करिए, हम आपके लिए पूरा डेडिकेटेड हैं। फिजिक्स, अ, को छोड़कर, मैथ को छोड़कर और बाकी जो ब्रांचेज हैं वो पूरा पूरा ग्रेजुएशन का चल रहा है, चाहे वो Zoology हो, Botany हो, Microbiology हो, Chemistry हो, ऑर्गेनिक हो, फिजिकल हो, सबको हम लोग देख रहे हैं, ठीक। तो ये चीज़ आप ध्यान दीजिए, आप सदा सब्सक्राइब करते रहिएगा, ठीक, ताकि हमारा भी हौसला बढ़ते रहे और हम भी आपके लिए सही तरीके से काम करते रहे। बात करते हैं आज के कंटेंट स्ट्रक्चर्स की। तो हमको कंटेंट स्ट्रक्चर में क्या देखना है? कंटेंट स्ट्रक्चर्स में हमको पहला पॉइंट आज मिलेगा इंट्रोडक्शन। हम लोग देखेंगे परिचय के बारे में। फिर उसके बाद दूसरा टॉपिक हमारे पास आया कार्ल वेसेस क्लासिफिकेशंस एंड तीसरे नंबर पे हम क्या देखेंगे, why is the RNA a good, uh, chronometer. हम लोग क्रोनोमीटर देखेंगे कि आखिरकार जो हमारा राइबोसोमल आरएनए होता है वो बेस्ट और क्रोनोमीटर कैसे है। उसके बाद हम देखेंगे, uh, यहाँ पे domains of Carl Woese classifications को। उसके बाद यहाँ थ्री डोमेन मिलेंगे, आर्किया मिल जाएगा, बैक्टीरिया मिल जाएगा एंड हमारे पास यूकैरिया मिल जाएगा, ठीक। इसको, अ, प्रोकैरिया भी बोलते हैं लोग। तो ये तीन डोमेन हमारे आज के इस क्लास के बेस पार्ट होने वाले हैं, ठीक। इनको हम अलग-अलग भी पढ़ा सकते हैं और हम इनको एक साथ भी पढ़ा सकते हैं, वो डिपेंड करता है टाइमिंग के ऊपर। यदि आज का क्लास एक घंटे के ऊपर बनता है तो हम लोग इसको अलग-अलग पढ़ेंगे, यदि इन टॉपिक को डील करने में कम समय लगा तो हम लोग इसको एक ही साथ कवर कर लेंगे, ठीक। तो बढ़ते हैं अपने फर्स्ट टॉपिक की तरफ, यानी देखते हैं इंट्रोडक्शन।
आखिरकार इंट्रोडक्शन देखते हैं तो ये हमारे भाई साहब है कार्ल वेसेल्स हैं, इनको आप प्रणाम कर सकते हैं। ठीक, यहाँ पे हम बात करते हैं बोलता क्या है, यहाँ पे छोटे छोटे टॉपिक को डील किया जाएगा ताकि आपके लिए भी सुविधा हो, आपको समझने में सुविधा हो। ठीक, तो यहाँ सबसे पहले बातें हैं कार्ल वेसेल्स क्लासिफिकेशंस की। आखिरकार लगभग लगभग उन्नीस सौ उनसठ के बाद, कब, सॉरी उन्नीस सौ उनहत्तर के बाद, नाइनटीन सिक्सटी नाइन के बाद हमारे पास टू किंगडम क्लासिफिकेशन था। क्या था? टू किंगडम क्लासिफिकेशन था, इसके पहले की बात कर रहा है। ठीक, तो हमारे पास ये कब आए हैं, ये आपके 1969 के बाद सही तरीके से रिप्रेजेंट दिखाएं आपके। उसके पहले क्या होता था, उसके पहले हमारे पास टू किंगडम क्लासिफिकेशन था, यानी हम लोग डिवाइड कर दिए थे किसको, सारे सारे किंगडम को किस पार्ट में, एनिमल किंगडम के रूप में और दूसरा प्लांट किंगडम के रूप में। यानी शुरुआत के दिनों में हमारे पास टू किंगडम मिलते थे, एक एनिमिलिया किंगडम मिलता था, दूसरा हमारे पास प्लांटी किंगडम था, ये चीज आप जानते होंगे। ठीक, उसके बाद क्या बोल रहा है, टू किंगडम जो क्लासिफिकेशन सिस्टम था वो did not last too long because the two kingdom system can not differentiate between eukaryotes and prokaryotes. यानी जो हमारे पास टू किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम था, ध्यान देना मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है यहां से, जो हमारे पास हमको टू किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम बताया गया था वो पूरी तरीके से ठीक डिफरेंट क्लियर नहीं कर पाता था किसके बीच, यूकैरियोटिक और प्रोकैरियोट्स के बीच। यानी यूकैरियोट और प्रोकैरियोटिक को डिफरेंस नहीं करने के बाद भी वो क्या करता था, और एक काम करता था, यानी यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर के बारे में नहीं बताता था, वो फोटोसिंथेटिक और नॉन फोटोसिंथेटिक के बेसिस पे बताया गया था। किस पे, वो फोटोसिंथेटिक और नॉन फोटोसिंथेटिक के बेसिस, बेसिस पे बताया गया था कि हमारे पास हमारा जो टू किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम था एनिमल, यानी उसमें नॉन फोटोसिंथेटिक एनिमल्स हैं और सॉरी ऑर्गेनिज्म है, और दूसरा हमारे पास क्या था, दूसरा हमारा प्लांट था जिसमें फोटोसिंथेटिक होगा। इसके बेसिस पे बताया गया था। वहां पे यूनी और मल्टी और यूकैरियोटिक प्रोकैरियोटिक इसका कोई भी जिक्र नहीं किया गया था। लेकिन हमारे पास विटमिन बोल रहा है कि, अ, यहाँ पे 1969 से नाइनटीन, अ, 1990 में हमारे पास फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम, क्या फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम आया और यहाँ पे इंट्रोड्यूस कराया क्लासिफिकेशन सिस्टम को, जिसको लीनियस क्लासिफिकेशन सिस्टम आप बोलते हो। ठीक, वहां से बोला गया कि जो लाइफ है वो divide into five kingdom system, यानी लाइफ को फाइव किंगडम सिस्टम में डिवाइड कर दिया गया। सच एज कौन कौन, मोनेरा हमारे पास आया नंबर फर्स्ट बन के, कौन आया, मोनेरा आया फर्स्ट बन के, एंड हमारे पास प्रोटिस्टा आया सेकेंड बन के, और हमारे पास प्लांटी थर्ड नंबर, हमारे पास फंजाई एंड हमारे पांचवा एनिमिलिया आ गया। यानी ये पांच हमारे पास किंगडम आए कब, जब हम लोगों ने, अ, सही तरीके से देखा 1969 से लेकर 1919 तक। ठीक, तो ये 1990 तक हमको ये सिस्टम मिले, फाइव किंगडम सिस्टम, आप इसको याद रखिएगा।
आगे बोला गया कि this classification system divide into life based. कैसे ये डिवाइड था किस पे, लाइफ बेस्ड पे, ठीक, इन देयर एनाटॉमी, एनाटॉमी के बेसिस पे इसको डिजाइन किया गया था, मार्फोलॉजी के बेसिस पे डिजाइन किया गया था, एम्ब्रियोलॉजी के बेसिस पे डिवाइड, डिवाइड किया गया था एंड सेल स्ट्रक्चर्स के बेसिस पे डिवाइड किया गया था। यानी हम लोग क्या देखें कि इसके पहले जो हमारे सिस्टम था वो केवल फोटोसिंथेसिस के रूप में, यानी किस ऑर्गेनिज्म में फोटोसिंथेसिस होगा, किस ऑर्गेनिज्म में फोटोसिंथेसिस नहीं होगा, उसके बेसिस पे हमारे पास जो ऑर्गेनिज्म थे उनको टू किंगडम में डिवाइड किया गया था, एनिमल एंड प्लांट्स। लेकिन हमारे पास बाद में क्या आया, बाद में हमको फाइव किंगडम सिस्टम मिलता है जिसमें Monera, Protista, Fungi and Plantae and Animalia मिले, ठीक। और इनको डिवाइड किया गया किसके बेसिस पे, anatomy, morphology, embryology and cell structures. ये चार स्पेशली कैरेक्टर थे जिसके बेसिस पे हम लोग फाइव किंगडम सिस्टम को इंट्रोड्यूस कराते हैं, ठीक। आपको हर बातें क्लियर करके पॉइंट टू पॉइंट नोट करते जाना मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक। पीपीटी बनाने में मेहनत लगता है लेकिन हम लोग सही तरीके से स्टडी करेंगे, ठीक। हम लोग छोटे-छोटे पॉइंट्स को भी देखेंगे ताकि हमारे नॉलेज लेवल में कोई कमी ना रह जाए। केवल हमको बीएससी ही नहीं करना है, ये चीज ध्यान दीजिएगा, माइंड में बैठा रखिएगा। हमको शॉर्ट में, हम चाहते हैं शॉर्ट में भी पढ़ा के हम निकल जाएंगे आपको टू द पॉइंट्स, एक एक लाइन एक एक लाइन करके। लेकिन स्टूडेंट जब डीप हम पढ़ते हैं तो हमको मोर नॉलेज मिलता है और एमसीक्यू निकल के आता है और वहां पे हम लोग काफी बेहतर सीख पाते हैं। मैं लगातार आपसे बोलता हूं, आपकी उम्र से थोड़ा सा बड़ा हूं, थोड़ा सा दो चार साल ज्यादा एक्सपीरियंस है, ठीक, आपसे, इसलिए आपको सही गाइड कर रहा हूं कि आने वाले दिनों में कंपटीशन का मार बढ़ेगा और आपके पास यदि कम नॉलेज रहेगा तो आप कंपटीशन से बाहर हो जाओगे। इसलिए हर एक बेहतर चीज, देखो जो बड़ी चीज होती है वो, अ, बड़ी होती है, अच्छी होती है, थोड़ी कड़वी लगती है, लेकिन हमको उसी को लेना चाहिए। शॉर्ट में यदि हम कोई वीडियो देख रहे हैं, दो मिनट में काम चल गया तो दो मिनट में आप जानते हैं कि कैसे वो काम चलाएंगे, छोटे-छोटे टॉपिक को डील करेंगे और आपका चैप्टर खत्म हो जाएगा। आपको लगेगा कि बेहतर हो रहा है, लेकिन वो बेहतर आपके लिए आज लगता है, लेकिन आने वाले दिनों में वो बहुत बड़ा घाव बन के उभरेगा और हम सही तरीके से नहीं उभर पाएंगे। बीएससी करने वाले तीन लाख से ज़्यादा बच्चे हैं, कितने, तीन लाख चार लाख से ज़्यादा बच्चे होते हैं एक स-, एक साल के, ध्यान देना, एक साल के तीन लाख चार लाख से ज़्यादा बच्चे होते हैं। लेकिन उसमें से यदि सही से बीएससी करने वाले को चुना जाए तो एक हज़ार से तीन हज़ार चार हज़ार बच्चे निकलते हैं, मतलब सही से वो बीएससी करते हैं। और बाकी लोग आप सही तरीके से स्टडी में उतने परफॉर्मेंस नहीं दिखा पाते, क्योंकि आगे चल के देखो एमएससी कितने लोग कर रहे हैं, आगे चल के सीएसआर नेट कितने लोग क्वालिफाई कर रहे हैं, ठीक। यदि रिसर्च देखा जाए तो काफ़ी कमज़ोर स्थिति है हमारे आगे के रिसर्च में, आगे के पीएचडी में, कि साइंस से पीएचडी करने वाले कितने लोग हैं, बहुत ही कम स्ट्रक्चर्स मिलते हैं उनके, ठीक। नेट ही क्वालिफाई नहीं हो पाता, क्यों? क्योंकि हम बेसिक चीज़ों को नहीं ध्यान देते, हम लोग शॉर्ट में बढ़ते हैं और शॉर्ट हमें नुकसान करता है, ये चीज़ आप ध्यान दीजिएगा, ठीक। ये हमारे कार्ल वेसल्स हैं, इनको नाम याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट, आगे थोड़ा सा और देखते हैं।
बोलता क्या है कि हमारे पास यहाँ पे सर्वाइवल, अ, लिमिटेशंस की बात करें फाइव किंगडम सिस्टम्स की, तो फाइव किंगडम सिस्टम्स के हम लोग, अ, बात करें तो यहाँ पे मेंशन हमारे पास एक लोगों को नहीं किया गया था। कभी पूछता है कि फाइव किंगडम सिस्टम में किस ऑर्गेनिज्म को मेंशन नहीं किया गया था, तो आप ध्यान दीजिएगा क्योंकि फाइव किंगडम सिस्टम में जो हमारा वायरस था वो नॉट मेंशन था, यानी वायरस को यहाँ पे कोई भी स्थान नहीं दिया गया था, ये चीज ध्यान दीजिएगा। ठीक, आगे हमारे पास बोलता क्या है कि फाइव किंगडम सिस्टम हमारे पास रिलेट करता है किससे, हमारे जो, अ, इवोल्यूशनरी, इसको बोलते हैं जैव विकासिक, जैव विकासिक जो इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप था वो कहीं ना कहीं हमारे फाइव किंगडम सिस्टम में रिलेट करता है। इसीलिए हम लोग, अ, पहले मोनेरा पढ़ते हैं, फिर प्रोटिस्टा पढ़ते हैं, फिर फंजाई पढ़ते हैं, फिर प्लांटी एंड एनिमिलिया को पढ़ते हैं, जो इवोल्यूशंस के रिलेशनशिप्स को रिप्रेजेंट करता है। ठीक, ये चीज आप ध्यान दीजिएगा। आफ्टर नाइनटीन, अ, 1990 के बाद हमारे पास द, द डोमेन किंगडम, यानी क्या, the domain kingdom classification system are Carl Woese's classification और सिक्स किंगडम हमारे पास इसको बोला गया क्या कि, अ, लगभग 1990 के बाद हमारे पास कार्ल वेसेस क्लासिफिकेशन बोला गया और सिक्स हमारे पास एक और किंगडम बढ़ता है। ठीक, क्या एक और किंगडम बढ़ जाता है, ठीक, कौन सा बढ़ेगा, बोलेगा कि three domain classification system was introduced, this classification system is based on the genetic characters. हमारे पास क्या था, ये जेनेटिक कैरेक्टर पे भी बेस हो गया कौन, हमारा थ्री डोमेन क्लासिफिकेशन सिस्टम। ठीक, रादर देन, अ, यहाँ पे फिनोटॉपिक, क्या फिनोटॉपिक्स की बात करने लगा, यानी फिनोटॉपिक मतलब जो फिजिकली बॉडी को रिप्रेजेंट करता हो, फिनोटॉपिक कैरेक्टर्स। यहाँ पे रिस्पेक्ट टू इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप्स आज पैलो, अ, पैलोजेनी, पैलोजेनी के मतलब होता है कि उनके अंदर जो पाए जाने वाले जेनेटिक मटेरियल उनकी, तो phylogeny of organism that many proof, proof more stable and यहाँ पे प्रेडिकेटेबल। तो हमारे पास क्या मिला कि हमारा जो पूरा पूरा सिक्स क्लासिफिकेशन सिस्टम था, क्या था, सिक्स क्लासिफिकेशन सिस्टम था। ये सिक्स क्लासिफिकेशन सिस्टम हमारे पास फिनोटॉपिक यानी आ, आगे चल के वो आरएनए एंड बाकी जो जेनेटिक मटेरियल था उसके ऊपर सही तरीके से काम करने लगा। ठीक, यहाँ पे एक आपको टेबल दिख रहा होगा, इस टेबल में हमने यही दिखाने की कोशिश किया है, आपको शायद, अ, विजुअल हो पाएगा। सबसे पहले बात करते हैं, ये कॉमन लाइफ है, क्या है, यहाँ पे हमारे पास मिलता है, मान लो ये हमारा क्या है, ये हमारा कॉमन लाइफ है। कॉमन लाइफ को हम देखें ध्यान से तो कॉमन लाइफ को हम लोग स्पेशली यहाँ पे और टू पार्ट में डिवाइड कर देते हैं। कैसे, टू पार्ट में हम लोग डिवाइड कर देते थे, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं था। ठीक, नंबर फर्स्ट को बात करते हैं, पहले टू पार्ट में इसको डिवाइड करते हैं। टू पार्ट में जब डिवाइड हमने किया तो हमारे पास क्या निकल के आया, टू पार्ट निकल के आया। कौन कौन, यूकैरियोटिक और प्रोकैरियोटिक। किसको, यूकैरियोटिक और प्रोकैरियोटिक निकल के आया। सबसे पहले हमने बात किया यहाँ पे जब यूकैरियोटिक प्रोकैरियोटिक से, तो पहले हमने बैक्टीरिया को अलग किया, यानी यूकैरियोटिक को, अलग एक तरफ किया, प्रोकैरियोटिक को एक तरफ किया। आगे हमने प्रोकैरियोटिक को देखा तो प्रोकैरियोटिक को हमने स्पेशली तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया, ठीक, इनके छोटे छोटे पार्ट मिलने लगे, ठीक, कौन कौन मिलेंगे हम अभी देखेंगे इनको, ठीक। तो आप देख पा रहे होंगे कि ये जो डोमेन है ये हमारा डोमेन है कौन सा, डोमेन यूकेरिया है। यूकेरिया के अंदर यूग्लिना आ जाएगा, हमारे पास फर्न्स आ जाएंगे, डायटम्स आ जाएंगे, हमारे पास एल्गी आ जाएंगे, हमारे पास प्लांट्स आ जाएंगे, हमारे पास अमीबा आ जाएगा, फंजाई आ जाएगा, एनिमल्स आ जाएंगे। ये सब कौन होंगे, ये सब यूकैरियोटिक्स होंगे, यानी यूकैरिया की बात कर रहा है। आगे बात कर रहा है हमारे पास क्या, यहाँ पे नैनो आर्किएट्स आ जाएंगे, मेथन-, मेथनोजेंस आ जाएंगे, थर्मोफिलस आ जाएंगे, ये सारे बैक्टीरिया होते हैं, इनको आर्कियो बैक्टीरिया यानी आर्किया डोमेन आर्किया में रखा गया है। फिर उसके बाद हमारा डोमेन बैक्टीरिया आ जाएगा, इसके अंदर हम किसको रखेंगे, प्रो, आ, यहाँ पे प्रोटियो बैक्टीरिया की बात करेंगे, हम लोग किसको बात करेंगे, माइट्रो माइटोकॉन्ड्रिया की बात करेंगे एंड क्लेमेडोमोनास की बात करेंगे, ठीक। अब लोग हमारे gram positive and gram negative आ जाएगा, साइनोबैक्टीरिया आ जाएगा, यहाँ पे क्लोरोप्लास्टेड आ जाएंगे। तो ऐसे करके ये हमारे डोमेन बैक्टीरिया के अंतर्गत आएंगे। यानी हम लोग लाइफ के तीन जोन को सबसे पहले डिवाइड करेंगे, पहले दो जोन को डिवाइड करते हैं, ऊपर हमारा यूकैरियोटिक प्रोकैरियोटिक के बेसिस पे, फिर उसके बाद हम लोग तीन डोमेन स्टार्ट कर देंगे। पहला डोमेन हमारे पास हो जाएगा, ठीक, क्या हो जाएगा यहाँ से हमारे पास, यहाँ से पहला डोमेन हो जाएगा, फिर हमारे पास यहाँ दूसरा डोमेन हो जाएगा, यहाँ पे हमको तीसरा डोमेन मिल जाएगा, ठीक। आगे बात करते हैं अगले नंबर की, हमारे पास आता है यहाँ पे कार्ल वेसेस क्लासिफिकेशंस। इसको ध्यान देना मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्या इसको ध्यान देना मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यहां से आप ध्यान दीजिएगा, बहुत बेसिक्स है। आरएनए को डील करेंगे हम लोग, फिनोटाइपिक रिलेशनशिप को डील करेंगे, ठीक। सबसे पहले बोलता है कार्ल वेसेस क्लासिफिकेशंस की बात करें, आल्सो ऑन हम जानते हैं कि ये थ्री किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम से जानते हैं। तो कभी भी एमसीक्यू पूछा, क्या कभी भी आपसे एमसीक्यू पूछ रहा है कि हमारे पास बताओ भैया कि जो थ्री डोमेन क्लासिफिकेशन सिस्टम है इसको कौन लेके आए थे, तो कार्ल वेसेस लेके आए थे। इस चीज को आप ध्यान दीजिएगा। बोलता है क्या है, this three kingdom classification system was first propose by a American microbiologist and ये बायोफिजिस्ट कार्ल हमारे पास वेसेस है 1990 में। हमारे पास क्या थे, ये अमेरिका के वैज्ञानिक थे, ठीक। इन्होंने कौन, ये माइक्रोबायोलॉजिस्ट थे और बायोफिजिस्ट भी थे, यानी बायोफिजिस्ट का मतलब बायोलॉजिकली जो फिजिक, फिजिक्स होता है उसको भी जानते थे। एंड हमारे पास ये माइक्रोबायोलॉजिस्ट है, यानी सूक्ष्म जो ऑर्गेनिज्म होते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, उनको भी ये कहीं ना कहीं जानते थे, ठीक। आगे बोलता है this classification system divide into life form, ठीक, इनको इनके जो लाइफ फॉर्म थे उसके बेसिस पे थ्री डोमेन एंड सिक्स किंगडम में डिवाइड किया गया, यानी इन्होंने थ्री डोमेन और सिक्स किंगडम लेके आए, ठीक। आगे was called is the six kingdom एंड हमारे पास थ्री Domain Classification, यानी हम इनको six kingdom and three Domain Classification system के भी नाम से हम लोग जानते हैं। आगे बोलता क्या है स्टूडेंट्स, हमारे पास जो डोमेन इनके हैं वो थ्री डोमेन कौन-कौन है, हमारे पास आर्किया हमारा फर्स्ट डोमेन, दूसरा बैक्टीरिया हमारा दूसरा डोमेन एंड तीसरा हमारे पास यूकैरियोट्स यानी तीसरा डोमेन मिलता है। एंड सिक्स किंगडम की बात करेंगे तो सिक्स किंगडम में कौन-कौन, आर्कियो बैक्टीरिया पहला डोमेन और पहला हमारा किंगडम हो जाएगा। दूसरा इसमें सारे सारे जो एशियंट बैक्टीरिया थे उनको रखा गया था, जो मॉडर्न बैक्टीरिया आज दिखाई देते हैं उनको you bacteria के अंतर्गत रखा था, ये दूसरा हमारे पास होता है जिसको टू बैक्टीरिया बोलते हैं। एंड तीसरे के बाद हमारा तीसरा नंबर बनता है प्रोटिस्टा, हमारे पास चौथा बनता है फंजाई, पांचवा प्लांटी एंड छठा हमारे पास एनिमिलिया। यानी ये आपके ट्रू, आप ध्यान दीजिएगा कभी आपसे पूछता है कि ट्रू बैक्टीरिया को हम लोग क्या बोलते हैं, तो ट्रू बैक्टीरिया को हम लोग you bacteria बोलते हैं। एंड एशियंट बैक्टीरिया की जब बात करेगा हम उन्हें क्या बोलते हैं, यहाँ पे हम लोग नाम दे देंगे किसका, आर्कियो बैक्टीरिया। एशियन बैक्टीरिया का मतलब बहुत प्राचीन काल में जो बैक्टीरिया पाए जाते थे जिसके स्ट्रक्चर्स आज के बैक्टीरिया से प्रिमेटिव था, हम उन्हें क्या बोलते हैं, आर्कियो बैक्टीरिया के नाम से जानते हैं। ये लाइन आप अपने माइंड्स में स्टोर करके रखिएगा, मल्टीपल चॉइस आगे के लिए बनेगा यहाँ से। ठीक, आगे बात करते हैं स्टूडेंट्स, आगे बोलता क्या है, ये जो क्लासिफिकेशन था जिसको वेसस क्लासिफिकेशन बोला गया, ये डिफरेंसेस इन यहाँ पे राइबोसोमल यानी राइबोसोम्स के जो आरएनए होते हैं सेवन, यहाँ पे सिक्सटी एस राइबोसोमल जो आर आर आरएनए होते हैं उनके स्ट्रक्चर्स पे इसको डिजाइन किया गया है, यानी जेनेटिक मटेरियल के हिसाब से इनको डिजाइन किया गया है। तो आपको कब पता होना चाहिए कि ये के राइबोसोम के बेसिस पे जो हमारा एमसीक्यू बनेगा, ये चीज ध्यान देना कि हमारे पास सिक्सटी एस जो राइबोसोम होते हैं आरएनए होते हैं, राइबोसोमल आरएनए यानी आर आरएनए को स्ट्रक्चर्स को देखते हुए इसको बनाया गया है। यहाँ पे बोलते हैं जो थ्री Domain Classification system है वो राइबोसोमल स्ट्रक्चर्स के बेस से बताया गया है। हमारे पास जितने भी ये जो डार्क यूनिट दिख रहा है, क्या ये जो हमारे को डार्क यूनिट दिख रहा है, ठीक, डार्क ब्लू की बात करते हैं, ये डार्क जो ब्लू यूनिट दिख रहा है ना, ये कौन सी है, ये हमारे पास स्मॉल यूनिट होती है। कौन सी होती है, स्मॉल यूनिट होती है। और जो रेड दिखाई दे रहा है वो कौन सी है, वो हमारी डार्क यूनिट जो दिखाई दे रहा है रेड डार्क, वो हमारे पास क्या है, लार्ज यूनिट है। यानी ये सेवेंटी एस का यदि राइबो, अ, हमारा आरएनए पाया जा रहा है, अ, सॉरी आरएनए है, अ, सॉरी राइबोसोम्स हैं, तो इसमें हमारे पास क्या होगा, दो सिस्टम लगे होंगे, एक लगा होगा स्पेशली कौन, थर्टी एस लगा होगा, तो थर्टी एस कौन होगा, ये वाला थर्टी एस हो जाएगा, और दूसरा ये हमारा कौन सा, ये हमारा अब हो जाएगा यहाँ से फिफ्टी एस, ठीक, कौन सा फिफ्टी एस हो जाएगा। तो हमारे पास ये जो कलर रिसेप्टर होते हैं वो राइबोसोमल प्रोटीन्स को इंडिकेट करते हैं। क्या ये जो कलर रिसेप्टर होते हैं ये राइबोसोम्स के यूनिट को रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक, आगे हमको बताया गया स्टूडेंट थोड़ा सा और देखें तो ये देखो कार्ल वेसेस एटी सेवन में हमारे पास जो यूनिवर्सिटी, अ, यहाँ पे आइलिन्स था यूएस की, वहां पे प्रपोज किया और पैलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन के बेसिस पे यूकैरियोटिक स्पीसीज को भी इन्होंने दिखाया एंड डिफरेंट किया किसमें, राइबोसोमल मॉलिक्यूल्स में, कि राइबोसोमल जो, आ, हमारे पास क्या होता है, बोलता है differented in their nucleotide sequence of से यहाँ से सिस्टीन एस आर आरएनए यानी राइबोसोमल आरएनए मॉलिक्यूल्स लेटर इन, अ, हमारे पास इंक्लूड किया गया कि किसमें, सिस्टीन एस आरएनए को उनके कंपैरेटिव, अ, जितने भी एनालिसिस थे उनको, और वहां पे डिजाइन किया गया यूकैरियोटिक और प्रोकैरियोटिक स्पीसीज को, ये चीज ध्यान देना। और उनके बाद ये ट्रू रिलेशनशिप था, यानी कह सकते हो जो थ्री किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम है ये पूरी तरीके से कैसा था, ये लेबोरेटरी से निकल के आया था, पूरा प्रायोगिक था, यानी इसको प्रायोगिक करके, इनको प्रयोग करके, इनको लैब में सही तरीके से, अ, टेस्ट करने के बाद ही ये सिस्टम हमको बताया गया था। ये चीज़ आप ध्यान देना। अब यहाँ से हमको क्या आता है कि पूरे पूरे जो जीनोलॉजी स्टडी होती है, क्या जीनोलॉजी स्टडी होती है, इन जीनोलॉजी स्टडी को कंप्लीट करने के बाद प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक, क्या जीनोलॉजी स्टडी के बाद प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक के सारे लक्षण को देखा गया, उनके स्मॉल यूनिट को भी देखा गया। क्या स्मॉल यूनिट को देखा, किसके, राइबोसोमल के स्मॉल यूनिट को भी डील किया गया। कार्ल वेसेस ने यूज किया किसको, आरआरएनए को, यानी राइबोसोमल आरएनए को, जो आगे चल के क्या बनाया यहाँ पे, यहाँ पे एवोल्यूशनरी और क्रोनोमीटर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, एवोल्यूशनरी क्रोनोमीटर बोलते हैं, यानी इनको बोलते हैं क्या, एवोल्यूशनरी टाइम क्लॉक के नाम से जाना गया। किसको, स्पेशली आर आर एन ए को। किसको, आर आर एन ए को। एमसीक्यू तो बनता ही है यहाँ से, लेकिन ये आईएमपी भी है, इसको ध्यान देना मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि आखिरकार क्यों यूज किया गया, क्योंकि हमारे पास जो आर आर एन ए है वो क्या है, एवोल्यूशनरी क्रोनोमीटर है, यानी एवोल्यूशनरी टाइम क्लॉक है। ये एवोल्यूशंस को रिप्रेजेंट करता है कौन, हमारे पास राइबोसोमल आरएनए। ये लाइन आपको याद होनी चाहिए, ठीक। ये दोनों देखो यूनिवर्सिटी है जहां पे हमारे पास वो साइंटिस्ट होते, मतलब पढ़ते थे, ठीक। अब आता है यहाँ पे हमको बेसिस पढ़ना होते हैं। बेसिस में हम क्या देखेंगे, बोलता है दूसरा टॉपिक कि हमारे पास why is the RNA, RNA एक गुड क्रोनोमीटर, कैसे जो आरएनए है वो गुड क्रोनोमीटर है, इसको भी ध्यान देना होगा, यानी कैसे वो जेनेटिक्स को रिप्रेजेंट करता है आगे, रिलेशन, मतलब उसमें जनरेशन टू जनरेशन उनको भी डील करना होगा। तो सबसे पहले बात करते हैं स्टूडेंट बेसिस पास्टुलेट्स की। तो बेसिस में क्या आ जाएगा हमारे पास, बेसिस में बोल रहा है यहाँ पे कि, अ, भाई साहब हमारे पास देख क्या रहे हैं, नंबर फर्स्ट कह रहा है कि जो आरएनए होता है वो यूनिवर्सल डिस्ट्रीब्यूट होता है। सही बात है कि आरएनए यूनिवर्सल मतलब सभी ऑर्गेनिज्म में पाया जाएगा।
ऑल स्पीसीज हैव आरएनए, यानी सभी स्पीसीज आरएनए रखते हैं, चाहे हमारा यूकैरियोटिक हो चाहे प्रोकैरियोटिक्स हो, सबके अंदर आरएनए कहीं ना कहीं पाया जाएगा। ठीक, ये चीज़ आप ध्यान दीजिएगा। दूसरा बोल रहा है कि जो आरएनए होता है वो फंक्शनली स्मॉलर होता है और different different organism in different organism में, यानी कभी देखा जाता है कि काफ़ी ज़्यादा हमारे पास जो आरआरएनए होता है उनका जो फंक्शंस होते हैं, क्या उनके जो फंक्शंस होते हैं काफ़ी सिमिलर होते हैं किसमें, डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनिज्म में, एंड इट पार्टिसिपेट, ये वो पार्टिसिपेट करते हैं यानी योगदान देते हैं कहाँ पे, सिंथेसिस ऑफ प्रोटीन पे, यानी जो हमारा प्रोटीन का सिंथेसिस होता है अलग-अलग ऑर्गेनिज्म के अंदर, वहाँ पे वो क्या करते हैं, वहाँ पे वो भाग लेते हैं, फंक्शंस करते हैं कहाँ पे, सभी ऑर्गेनिज्म के अंदर सिमिलर कंडीशंस में, कि हमारे अंदर जैसे कर रहा है वैसे ही प्लांट के अंदर कर रहा है, और प्लांट के अंदर जैसे कर रहा है वैसे ही हमारे जो, अ, बैक्टीरिया हैं उनके बॉडी में भी लगभग लगभग सिमिलर कंडीशन दिखाता है। कौन, हमारा आरआरएनए। आगे बोलता है कि आरआरएनए के जो, अ, चेंजेस होते हैं सीक्वेंस के, वो काफ़ी स्लोली होते हैं। ये चीज़ ध्यान देना कि आरएनए के जो सीक्वेंस होते हैं स्लोली ग्रो करते हैं। अब यहाँ पे ऑप्टिमम बोलता है कि ऑप्टिमम फॉर लॉकिंग, अ, यहाँ पे across long period of time, यानी ऑप्टिमम मतलब यहाँ पे जो हमारे पास ऑप्टिमम टेम्परेचर्स होते हैं, ऑप्टिमम कंडीशंस होते हैं, उसको हम लोग क्या करते हैं, लॉक कर सकते हैं। कहाँ पे, लॉन्ग पीरियड के समय हम उसको लॉक किया जा सकता है। नंबर फोर की बात कर रहा है कि जो आरएनए सीक्वेंसेस होते हैं कैन बी यहाँ पे ये बोलता है alligated and matched up between two organism. हम लोग क्या कर सकते हैं, जो आरआरएनए होता है उनके सीक्वेंस को काफ़ी अच्छे तरीके से दो ऑर्गेनिज्म के बीच हम मिला देते हैं। हमारे पास हमारा दो, अ, यहाँ पे दो सेल दिखाई दे रहे हैं, यूकैरियोटिक एंड प्रोकैरियोटिक। देखो यूकैरियोटिक और प्रोकैरियोटिक के बीच देखा जाएगा तो हमारे पास राइबोसोम्स होते हैं। क्या होते हैं, राइबोसोम्स होते हैं, और राइबोसोमल ही आगे यहाँ पे क्या करते हैं, आरआरएनए। ठीक, आरआरएनए की बात कर रहा है कि आरआरएनए जो होगा वो राइबोसोम रखते हैं, चाहे हमारा यूकैरियोटिक्स हो चाहे हमारे प्रोकैरियोटिक्स बॉडी हो। तो ये लाइन आप याद रखिएगा, ये चार सीक्वेंस हैं, नोट्स करिए स्टूडेंट्स। मैं बेसिस पास्टुलेट के साथ आपको डील कर रहा हूं। मैं पहले बताया हूं कि अब हम दूसरे मोड में क्ला-, क्लासेस लेते हैं, हम डिटेल पढ़ाएंगे, आप उसको सही से देखिएगा, पॉइंट टू पॉइंट्स, आपको कभी कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। ठीक, अब देखो यहाँ पे हमारे पास अगला टॉपिक आता है कि आखिरकार यहाँ पे डोमेन ऑफ यहाँ पे कार्ल वेसेस क्लासिफिकेशंस कैसे हैं, इनको भी डील करना होगा। तो हमने बताया क्या कि कार्ल वेसेस, कार्ल और जो वेसेस का हमारे पास थ्री डोमेन सिस्टम्स होते हैं। ठीक, जो सिक्स किंगडम सिस्टम था वो 1990 में आया था, लेकिन हमारे पास जो इनका थ्री डोमेन था वो बहुत पहले ही आ गया था, 1970 में ही आ गया था। ठीक, 77 में आ गया था। इन्होंने क्या बोला, आर्किया की बात किया, बैक्टीरिया की बात किया और यूकैरिया की बात किया। इन्होंने तीन, तीन लोगों को बताया। आर्किया के अंदर इन्होंने किसको रखा, आर्किया के इन्होंने रखा मेथनोजेंस को रखा, हेलोफिलस को रखा, थर्मो थर्मो डिप्लोसस की रखा एंड बैक्टीरिया की बात करेंगे, इन्होंने साइनो बैक्टीरिया को रखा, यू बैक्टीरिया की बात किया एंड हमारे पैथोजेनेटिक जो जितने कैरेक्टर थे, क्या पैथोजेनिक जितने भी बैक्टीरिया थे उनको रखा गया। यू की बात करते हैं, यू कैरिया के अंदर यूकैरियोटिक सेल्स को रखा गया, जैसे protista, fungi, Plantae and Animalia को डिजाइन किया गया था। तो ये भी ग्राफ आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। आगे बात करते हैं यू कैरिया एंड प्रोकैरिया, तो यूनिवर्सल इनकोडर है यहाँ पे, तो इनको ध्यान दीजिएगा। आगे चल के ये पूरा एक फॉर्म है, इन फॉर्म को आप क्लास पूरा देख सकते हैं, कोई दिक्कत है नहीं, वही पूरा पूरा है। तो हमको क्या देखा गया, हमको बैक्टीरिया के अंदर कितने लगभग लगभग 70 मेजर फाइला मिलते हैं, कितने 70 मेजर फाइला मिलते हैं। और आर्किया के अंदर हमको 2 फाइला मिलते हैं एंड जो हमारा यूकैरिया होता है उसमें हमारे लगभग लगभग 30 फाइला मिल जाते हैं। ठीक, ये चीज़ आप ध्यान दीजिए, इसको नोट कर लीजिएगा। बैक्टीरिया के अंदर 70 फाइला लगभग और हमारे पास यूकैरिया के अंदर 2 फाइला एंड हमारा जो सॉरी बैक्टीरिया you कैरियो कैरिया के अंदर 2 फाइला, यू कैरियो के अंदर हमारे पास 30 फाइला मिलते हैं। ठीक, तो ये कंप्लीट होता है, अब इसको देख, देख लीजिएगा। एंड बात करते हैं हमारे पास relation between three domain system, three domain जो सिस्टम है एंड सिक्स क्लासिफिकेशन सिस्टम है, इनके क्या क्या कौन कौन डोमेन होंगे इसको भी ध्यान देना होगा। तो हमारे पास जो डोमेन्स थ्री डोमेन्स थे, इनका जो पहला डोमेन निकल के आता है वो बैक्टीरिया निकल के आता है। तो बैक्टीरिया में क्या दिखाया गया था, इनका जो पहला डोमेन होता है वो you bacteria से रिलेट करता है। जो आर्किया है, आर्किया हमारे पास दूसरा यानी दूसरे से रिलेट करता है, जिसको हम लोग आर्कियो बैक्टीरिया बोलते हैं। और जो हमारा यूकैरिया होता है या you, यूकैरियोटा होता है, यूकैरियोटा में हमारे पास चार लोग मिलते हैं। प्लांटी हमारा पहला होता है इनके लिए, और हमारे लिए एनिमल दूसरा, और यहाँ पे हम लोग तीसरा देख लेंगे, और ये चौथा, यानी चार लोग हमको क्या मिलते हैं, चार लोग हमारे तीसरे सिस्टम से निकल के आएंगे, तीसरे डोमेन से निकल के आएंगे। ये दूसरा डोमेन है। ठीक, ये चीज़ ध्यान देना। यानी जो हमारे डोमेन फर्स्ट हैं, क्या है यहाँ पे हम देख लें कि यहाँ पे हमको डोमेन फर्स्ट मिल रहा है कि domain first, domain second and domain third से हमको सिक्स किंगडम के सिक्स स्पेशली किंगडम का फॉर्मेशन होता हुआ दिखाई देता है। ठीक, आगे बात करते हैं स्टूडेंट यहाँ पे डोमेन आर्किया। क्या हम लोग बात करते हैं डोमेन आर्किया की। डोमेन आर्किया को हम लोग डिटेल करेंगे, ठीक, तो काफ़ी लंबा टाइम हमको लगेगा शायद, देख लेते हैं एक घंटे का क्लास होगा, लेकिन आपके लिए वो बेस्ट होने वाला है। ठीक फ्रेंड्स, नंबर फर्स्ट यानी डोमेन आर्किया। क्या है डोमेन आर्किया की बात करते हैं। डोमेन आर्किया हमारे पास क्या बोलता है, बोलता है कि जो डोमेन आर्किया होते हैं उनके अंदर जो एनिमल पाया जाता है, जो ऑर्गेनिज्म पाया जाएगा वो कैसा होगा, प्रोकैरियोटिक्स होगा। और प्रोकैरियोटिक के साथ साथ उसमें कोई भी न्यूक्लियर मेम्ब्रेन देखने के लिए नहीं मिलेगा। ध्यान देना, प्रोकैरियोटिक होगा लेकिन इनके अंदर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एब्सेंट होगा, ये चीज आप ध्यान दीजिएगा। बोलता क्या है कि जो आर्कियो बैक्टीरिया होता है या आर्किया होता है, आर्किया के अंदर हमारे पास जो बायोकेमिस्ट्री होती है उसकी बायोकेमिस्ट्री में देखा जाता है कि ये आरएनए मेकर बैक्टीरिया होते हैं। क्या होते हैं, आरएनए मेकर बैक्टीरिया होते हैं। आईएमपी तो बनता है। और यहाँ से आपको एमसीक्यू भी बनेगा आगे एंट्रेंस एग्जाम के लिए, जैसे सीएसआईआर नेट एंड बाकी जो यूजीसी के नेट्स, यूजीसी नेट तो नहीं देंगे, सीएसआईआर नेट आपके आईआईटी जैम जैसे क्वेश्चंस, एमएससी के आप एग्जाम देने जाओगे तो ऐसे क्वेश्चंस आपको बनेंगे, या फिर आप मल्टीपल चॉइस के क्यूज देते हो तो भी आपके ऐसे क्वेश्चन देखने के लिए मिल जाएंगे कि जो आर्किया होता है वो किसका बना होता है, तो ये आरएनए मेकर होते हैं। ठीक, आप ध्यान देना। आगे बोलता है कि यहाँ पे हमारे पास इनकी बॉडी के ऊपर क्या मिलता है, स्पेशली एक लेयर, एक मेम्ब्रेन मिलता है जो ग्लाइकॉल का मिलता है। क्या यहाँ पे, अ, ग्लाइकॉल का स्पेशली हमारे पास लेयर देखने के लिए मिल जाता है। इनके अंदर आर आर एन ए, क्या आर आर एन ए भी देखने के लिए मिलेगा। आर्कियो जो होता है, आर्किया लैक्स की बात कर रहा है, आर्किया लैक्स यहाँ पे किसको बोलता है, पेप्टिडोग्लाइकॉन। क्या पेप्टिडोग्लाइकॉन का इनका सेल वॉल होगा, मतलब यदि ऐसी बॉडी पाई जा रही है तो ये क्या पाया जा रहा है, ये यदि सेल वॉल पाया जा रहा है, क्या पाया जा रहा है, सेल वॉल पाया जा रहा है, तो ये किसका बना होगा, ये बना होगा पेप्टिडो का। किसका बना होगा स्टूडेंट ध्यान देना, इनको बोलते हैं पेप्टिडो, पेप्टिडोग्लाइकॉन के नाम से हम लोग जानते हैं। तो पेप्टिडोग्लाइकॉन का क्या बना होगा, इनका सेल वॉल बना होगा। तो ये भी आपके लिए स्पेशली एमसीक्यू बनता है, यानी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहां से बन जाते हैं, तो ये लाइन भी आप याद रखिएगा। बोलते क्या हैं, बोलते हैं they are not sensitive antibodies, यानी ये लोग एंटीबॉडीज के प्रति सेंसिटिव नहीं होते। ठीक, आगे बोलता है इनका जो यूज्ड होता है वो ट्रीटमेंट ऑफ, ठीक, बैक्टीरिया, यानी इनका यूज हम लोग ट्रीटमेंट ऑफ बैक्टीरिया में कर सकते हैं। ठीक, आगे बोलता क्या है कि जो ये स्पेशली जो एंटीबॉडीज होते हैं यूकैरिया के अंदर, उन, अ, एंटीबॉडीज यूकैरिया के अंदर जो पाए जाते हैं उनके प्रति सेंसिटिव, और यानी स-, इनकी जो सेंस है वो यूकैरिया के अंदर रिप्रेजेंट होते हैं, लेकिन बैक्टीरियल फॉर्म में नहीं होते हैं। ठीक, आगे बोल रहा है कि आर्किया जो होते हैं, क्या आर्किया कंटेन अदर लिंकेज, यानी इनके अदर लिंकेज की बात करें जैसे मेम्ब्रेन की बात करते हैं, ठीक, और इनके मेम्ब्रेन की जब बात का किया जाता है तो which are formed between branches hydrocarbons and chains of glycol. ठीक, यहाँ पे जो ग्लाइकॉल है एंड हमारे पास क्या है, यहाँ पे हमको क्या मिलता है, हाइड्रोकार्बन्स के चेन मिलते हैं, उसके ब्रांचेस से इनकी पूरी बॉडी डिजाइन होती है। आगे बोलते हैं यहाँ पे हमारे पास एनवायरनमेंट्स की बात करें तो स्पेशली ये एनवायरनमेंट में इस स्ट्रीम बोलते हैं, क्या इसको, एक्सट्रीम एनवायरनमेंट, यानी गर्म टेम्परेचर। गर्म टेम्परेचर मतलब ये ऐसे जगह पाए जाएंगे जहां पे हाइयर टेम्परेचर देखने के लिए मिल जाएगा, या फिर लोअर, एकदम लोअर टेम्परेचर देखने को मिलेगा। ठीक, ये स्ट्रॉन्गर एसिड कंसंट्रेशंस, यानी जो स्ट्रॉन्ग एसिड के कंसंट्रेशन है वहां भी ये रह लेंगे। तो ध्यान देना कहां कहां रहेंगे, हायर टेम्परेचर पे भी इनकी मेटाबॉलिक एक्टिविटी काम करता है, लोअर टेम्परेचर पे भी इनकी मेटाबॉलिक एक्टिविटी काम करता है, ठंडे देशों में भी रह सकते हैं। एंड आगे बोलता है स्ट्रॉन्गर एसिड कंसंट्रेशन, यानी एसिड का स्ट्रॉन्ग कंसंट्रेशन होगा तो भी ये काम करेंगे। ये लाइन आपको याद होनी चाहिए, ठीक। आगे बोलता है कि जो हमारे स्पेशली ये काफी ज्यादा स्टेबिलिटी को रिप्रेजेंट करते हैं, क्या काफी ज्यादा स्टेबिलिटी को कंप्लीट करते हैं। एंड ये स्पेशली कभी भी हमारे पास एस्टर लिंकेज के द्वारा, एस्टर कनेक्टिंग के द्वारा स्पेशली लिंकेज रिप्रेजेंट करते हैं, किसके बीच, हमारे, अ, बैक्टीरिया के अंदर या आर्किया के अंदर। तो ध्यान रहे कि आर्किया और बैक्टीरिया से जब कभी भी ये जुड़ते हैं तो स्पेशल एस्टर लिंकेज के द्वारा जुड़ते हैं, किसके द्वारा, एस्टर लिंकेज के द्वारा जुड़ते हैं। तो ये लाइन हमेशा आपको याद होनी चाहिए कि आखिरकार यूकैरिया होगा तो हमारे बैक्टीरिया के साथ, हमारे, अ, यूकैरियोटा के साथ कैसे जुड़ेगा, एस्टर बॉन्ड से या एस्टर लिंकेज के द्वारा जुड़ेगा। ये लाइन आपको याद होनी चाहिए। अब बात करते हैं फाइला और किया कि आखिरकार इनके अंदर कौन-कौन से फाइला होंगे। तो ध्यान देना डोमेन है तो फाइला तो पाया जाएगा, क्या डोमेन है फाइला तो पाया जाएगा। फाइला कौन-कौन सा है, नंबर फर्स्ट बोलता है क्या है कि आर्किया है थ्री मेजर फाइला सच, यानी जो आर्किया है उनके तीन छोटे-छोटे फाइला बनाए गए, बड़े बड़े फाइला बनाए गए हैं। नंबर फर्स्ट यहां से हमारा पहला फाइला निकल के आता है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, क्या नाम है, नंबर फर्स्ट हमारे पास फाइला यहां से निकल के आता है, इसका नाम है यहाँ पे कैरने आर्किया। आर्किएटा की बात करते हैं तो कैरने आर्किएटा बोलता है क्या है, बोलता है कि इस फाइलम के अंदर जितने भी ऑर्गेनिज्म होते हैं वो कैसे होंगे भैया, माइक्रो ऑर्गेनिज्म होंगे। माइक्रो ऑर्गेनिज्म होने के साथ साथ ये कहाँ रहेंगे, ये एक्सट्रीमली हाई टेम्परेचर, मतलब कहाँ रहेंगे, ये स्पेशली गर्म प्रदेश जो होता है गर्म टेम्परेचर में रहते हैं। एंड या फिर ये कहाँ रह सकते हैं, ये लोअर टेम्परेचर में रहेंगे, या फिर ये आपके हायर टेम्परेचर का मतलब स्पेशली 55 प्लस कितना, 55 प्लस डिग्री सेल्सियस, और लोअर टेम्परेचर यानी 20, कितना 20 डिग्री सेल्सियस, माइनस 20 डिग्री सेल्सियस से नीचे या 55 के ऊपर ये ऑर्गेनिज्म रहते हैं। आगे बोलता है स्पेशली इनके बॉडी के देखा जाए तो हमारे पास क्या होता है, यहाँ से जो बॉइलिंग पॉइंट्स ऑफ वाटर, यानी वाटर की जो बॉइलिंग पॉइंट होती है 100 डिग्री सेल्सियस, क्या 100 डिग्री सेल्सियस होती है, which is the also called, यहां पे इनको क्या बोलते हैं, इनको बोलते हैं हाइपर, क्या बोलते हैं, हाइपर थर्मोफिलिक, क्या बोलते हैं इनको, हाइपर थर्मोफिलिक का नाम देते हैं। तो बोलता है सच जे यहाँ पे सल्फोबैसिलस, क्या सल्फोबैसिलस हमारे पास है, एसिडोनोस है, एंड हमारे पास पैरोलोबस हैं। तो पैरालोबस या पैरोलोबस की बात करते हैं, किसको, पैरोलोबस की बात करते हैं, या हम लोग किसको बात करें यहाँ पे सल्फोलोबस की बात करें या एसिडो एसिडिनोस की बात करें, ये तीन लोग जो हमारे होते हैं वो कहां रहते हैं, वो वाटर के बॉइलिंग पॉइंट तक रह सकते हैं। ये ध्यान देना, कहां तक, वाटर के बॉइलिंग पॉइंट तक अपने आप को जिंदा रखने की संभावना या जिंदा रखने की मेटाबॉलिक एक्टिविटी इनके बॉडी के अंदर होता है। कौन, ये जो हमारे हैं पाए जा रहे हैं भाई साहब लोग, इनकी बात कर रहा है। आगे बोलता है कि हमारे पास जो क्रेनो आर्किएटा होता है वो स्पेशली जो हमारे पास वाटर की स्पेशली हाई टेम्परेचर होता है वहां पे भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म काफी अच्छे तरीके से रह सकते हैं। ये चीज आप ध्यान देना। अगला है यहाँ पे यूकैरियोटा की बात करता है। यूकैरियोटा, यूकैरियोटा की बात करें, देखो you Archaeota, sorry you Archaeota, you Archaeota क्या बोले, you Archaeota बोलता है कि ये स्पेशली स्ट्रीम एनवायरनमेंट में रहते हैं। कहां पे, स्ट्रीम जो हमारे गर्म एनवायरनमेंट होता है वहां पे ये लोग रहते हैं। आगे बोल रहा है स्पेशली इनमें कौन कौन आएंगे, इनमें हैलोफिलस आते हैं, ठीक, कैसे आते हैं, हैलोफिलस आते हैं। ये स्पेशली हाई टेम्परेचर पे लोग रहते हैं, ठीक। और स्पेशली बोलता क्या है, जो हाइलोफिलस होता है इन्हें हम हैलोबैक्टीरियम के नाम से भी जानते हैं। कैसे, हैलोबैक्टीरियम, ये जो फिगर दिखाई दे रहा है किसका है, ये हैलोबैक्टीरियम का फिगर दिखाई दे रहा है। जो हैलोबैक्टीरियम होता है वो क्या करता है, वो मेथेन प्रोडक्शन में काम करता है। क्या करता है, मेथेन के, यानी यहां से सी एच फोर का जो सी एच फोर गैस है उसके प्रोडक्शन में हमारा हैलोबैक्टीरियम काम करता है, ठीक। हम इन्हें क्या करते हैं, इसे हम मेथेन प्रोडक्टिंग बैक्टीरिया के नाम से जानते हैं। तो यानी भाई साहब सारे स्टूडेंट्स जितने भी हमारे दोस्त देख रहे हैं उनको एक लाइन बोलना चाहूंगा कि इसको तो एमसीक्यू तो तुम आसानी से बना ही सकते हो या आईएमपी तो बना ही सकते हो। क्यों? क्योंकि पूछ दिया कभी पेपर में बताओ भैया, गुरुजी पूछ दिए कभी पेपर में बताओ भैया मेथेन का फॉर्मेशन करने वाले बैक्टीरिया का नाम बताओ, तो आपको मेरा नाम याद होना चाहिए, मेरा नहीं इसका ये पता होना चाहिए कि पराशर सर ने कभी बताया था स्पेशली हेलो बैक्टीरिया के रूप में। जो हमारे हेलो बैक्टीरिया होते हैं वो मेथेन के फॉर्मेशन में यूज होते हैं, इसलिए हम इसे क्या कहते हैं, मेथेन प्रोडक्शन बैक्टीरिया के नाम से जानते हैं। ये लाइन आपको याद रहे। आगे बोलता है जो हमारे पास क्या है, यूर आर्कियोटा होता है। क्या होता है, यूरे आर्कियोटा होता है। Euryarchaeota specially extremely acidic environment, यानी एसिडिक एनवायरनमेंट में भी ये रह सकता है, इसीलिए इसे क्या बोलते हैं, एसिडोफिलिक भी बोलते हैं। एसिडोफिलिक मतलब एसिडिक एनवायरनमेंट में रहने वाले बैक्टीरिया को यहाँ पे हम लोग नाम देते हैं क्या, एसिडी और या एसिडोफिलिक की बात करते हैं। स्पेशली इन्हें क्या बोलते हैं, थर्मोप्लाज्मा, क्या, थर्मोप्लाज्मा फेरोप्लाज्मा, ठीक, एंड हमारे पास क्या हो जाएगा यहाँ से पिस्ट्रोफार्मा फिलस के नाम से हम लोग जानेंगे। तो भैया साहब ये क्या था, ये हमारे पास है हमारा बैक्टीरियम, क्या है ये हमारा हेलो बैक्टीरियम स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है। इसके छोटे छोटे सेल्स हैं, इनके बॉडी में ग्रेन्यूल्स पाए जाते हैं, किसके स्पेशल, ये जो दिखाई दे रहे हैं मेथेन के छोटे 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 स्पेशली मालिक्यूल्स होते हैं। आगे बोलता है नोट, नोट करें ए न्यू, आगे बोलता है new archaeota has been isolated from S lock, हमारे पास लॉक होता है, ठीक। तो ये चीज ध्यान देना, स्पेशली इसे हम मैथनो, क्या बोलते हैं, मैथनोजिनम के नाम से जानते हैं। मैथनोजिनम स्पेशली मेथेन प्रोडक्शन करने वाले लोग, तो याद रहे मैथनोजिनम मेथेन प्रोडक्शन करने वाले लोग, आपको भूलना नहीं होगा। आगे यहाँ पे बोलता है क्या है, आ, कोना, कोनार्कियोटा। कोनार्कियोटा कैसे बोलता है भैया, ये बोलता है कि ये कैसे होते हैं, इनका टेक्सोनॉमी आज तक ठीक ठाक नहीं बनाया गया है ऑफिशियली, स्पेशली जो फाइला है इसका आज तक ऑफिशियली टेक्सोनॉमी रीअरेंज नहीं किया गया है, ठीक, ध्यान देना। लेकिन इनके अंदर जो बैक्टीरिया आते हैं वो कैसे होते हैं, वो सिंगल हॉट यहाँ पे स्प्लिटिंग के फॉर्म दिखाते हैं, ठीक। जैसे हम लोग इनको बोलते हैं ओप्स, क्या बोलते हैं, ओप्सी, क्या बोलते हैं, ओबसी, और डीना की बात करते हैं, डीनिया पोल्स। एंड हमारे पास जो हमारे एलो क्या होते हैं, यहाँ पे हमारे एलो स्टोन्स होते हैं, नेशनल पार्क होते हैं, ठीक, यहाँ पे ये प्रेजेंट होते हैं, खासकर एक आध दो जगह देखे जाते हैं, ठीक। तो स्पेशली हमारे पास ये स्प्लिटिंग कहाँ कहाँ दिखाएंगे, हमारे पास यहाँ पे एसडीएन पोल होता है, एसबीएन पोल यहाँ पे दिखाई देगा, and present in Yellowstone national park USA, यानी जो हमारा एलो स्टोन क्या है, एलो स्टोन का नेशनल पार्क है कहाँ पे, अमेरिका के अंदर, वहां पे देखने को मिलेंगे। एंड हमारे पास mixed library culture, laboratory culture, laboratory culture में भी हमको देखने के लिए मिल जाते हैं, कहाँ पे, स्पेशल थर, यहाँ पे हाइपोथर्मक फिलिक जो होते हैं, क्या हाइपोथर्मक जो फिलिक एनिमल्स होते हैं, थर्मिक एनिमल्स होते हैं, वहां पे हमको पूरा पूरा यहां से जो हमारे पास क्या है, यहाँ पे कोना आर्कियोटा होता है, वो देखने के लिए मिल जाएगा। ये जो पिक्चर दिखाई दे रहा है आपको, ये पिक्चर भी हमारा उसी जगह का है, कहाँ का, स्पेशली यहाँ पे white stone national park USA से लिया गया है, ठीक। ये स्पेशली वही सारे डिटेल स्ट्रक्चर्स हैं, आप इसको देख रहे हैं, ये पूरा हमारा एक बैक्टीरिया है, आर्कियो बैक्टीरिया, ओके, ठीक। सबसे पहले डोमेन बैक्टीरिया, डोमेन बैक्टीरिया देखो हमारे पास ये बैक्टीरिया का स्ट्रक्चर है, कितना खतरनाक दिख रहा है, ठीक। तो हमारे पास नंबर फर्स्ट क्या बोलता है, ये प्रोकैरियोटिक सेल्स, कोई दिक्कत किसी को नहीं होने वाला। कैसे होंगे भैया, ये प्रोकैरियोटिक सेल्स होंगे। दूसरा बोलता है ये स्पेशल, इनके ऊपर क्या होगा, न्यूक्लियस पाया जाता है विथ आउट एनी मेम्ब्रेन, यानी कोनो मेम्ब्रेन नहीं होगा। आगे बोलता है क्या है, तीसरे नंबर पे देखो, कहता है इन्हें you bacteria या ट्रू बैक्टीरिया, you bacteria या ट्रू बैक्टीरिया, यानी आज जो बैक्टीरिया पाया जा रहा है उसी बैक्टीरिया के नाम से इसको जानते हैं, ठीक, ये चीज आपको याद रहे। इनको बैक्टीरिया डोमेन को हम लोग ट्रू बैक्टीरिया के नाम से जानते हैं। आगे बोल रहा है क्या, इनकी जो मेम्ब्रेन होती है, बॉडी मेम्ब्रेन होती है, ये जो मेम्ब्रेन दिखाई दे रहा है इसकी मेम्ब्रेन की बात कर रहे हैं, ये जो मेम्ब्रेन पाया जाएगा वो किसका होगा, वो ग्लाइकॉल का होता है। क्या होता है, डाई ग्लाइकॉल का होता है, और स्पेशली डाइएस्टर लिपिड लगे होते हैं। कैसे, डाइएस्टर लिपिड एंड ग्लाइकॉन होते हैं, एंड इनमें म्यूकोपॉलीसेकेराइड, कैसा, म्यूकोपॉलीसेकेराइड का कैप्सूल भी डिजाइन होते हैं, ठीक। आगे बात करते हैं, बोलता है ऑल बैक्टीरिया इज नॉट, और यहां से पैथोजेनिक, मतलब सारे बैक्टीरिया जो होते हैं वो सभी के सभी पैथोजेनिक नहीं होते हैं, रोग फैलाने वाले नहीं होते हैं। और बोलता है कुछ जो लोग होते हैं वो कैसे, बेनिफिशियल रोल, कहां पे, स्पेशली एंटीबॉडीज, एंटीबॉडीज और या एंटीबायोटिक्स जो होते हैं, एंटीबायोटिक्स एंड फूड के लिए स्पेशली बेनिफिशियल रोल अदा करते हैं। जैसे एशेरिचिया कोलाई हमारे पास है, ठीक, वो काफी इंपॉर्टेंट हमारे पास बैक्टीरिया यूज होता है हमारे मेडिसिन में, ठीक। तो ध्यान देना कि जो सारे बैक्टीरिया होंगे वो पैथोजेनिक नहीं होते हैं, कुछ जो बैक्टीरिया होते हैं वो बेनिफिशियली रोल दिखाते हैं, कहां पे, प्रोड्यूसिंग करने में, निर्माण करने में, क्या क्या, स्पेशल एंटीबायोटिक्स एंड फूड का, ये ध्यान रखना। नंबर सिक्स में कह रहा है स्पेशली यहाँ एस्टर लिंकेज होता है, क्या होता है, ester linkage in their membrane, इनके मेम्ब्रेन पे एस्टर लिंकेज होता है, और इसी लिंकेज की वजह से वो क्या करते हैं, वो अनब्रांचेड फैटी एसिड, क्या, फैटी एसिड चेन और ग्लाइकॉल से हमको जोड़े रखे हैं, ग्लाइकॉल से हमको जोड़े रखते हैं, ये चीज आपको ध्यान रहे। Unlike the archaea and eukaryota, यानी sorry archaea and eukarya, eukarya बोलता है द यहाँ पे बैक्टीरियल वॉल कंटेन्स पेप्टिडोग्लाइकॉन, यानी पेप्टिडोग्लाइकॉन के भी यहाँ पे यूकैरिया के जैसे ये डिजाइन्स होते हैं। आगे बोल रहा है ये काफी ज्यादा सेंसिटिव होंगे, कैसे होंगे, सेंसिटिव होते हैं किसके प्रति, सारे के सारे एंटीबैक्टीरियल, क्या बोल रहा है यहाँ पे, एंटीबैक्टीरियल जो ड्रग्स होते हैं उनके प्रति ये सेंसिटिव होगा, तो इंपॉर्टेंट रहा रखना। इसके पहले जो हमारा क्या था, आर्किया था, वो सेंसिटिव नहीं था, वो सेंसिटिव नहीं दिखाता था किसके प्रति, एंटीबायोटिक्स के प्रति। लेकिन ये क्या दिखाएगा, जितने भी एंटीबैक्टीरियल ड्रग्स होते हैं उसके प्रति वो क्या दिखाते हैं। लेकिन जो हमारे कुछ लोग होते हैं, क्या कुछ एनिमल्स और सॉरी कुछ बैक्टीरिया जो होता है वो resistance to most of the antibiotics, यानी कुछ लोग एंटीबायोटिक्स के प्रति रेजिस्टेंस की भी कंडीशंस को रिप्रेजेंट करते हैं, दैट इफेक्ट द यूकैरिया, यानी यूकैरिया के अंदर स्पेशली जब वो हमारे पास आ रहते हैं तो वहां पे हमारे पास जो रेजिस्टेंस रिप्रेजेंट करते हैं एंटीबायोटिक्स का, ठीक। आगे बोलता है क्या है, इनकी जो कंटेनिंग होती है वो यूनिक हमारे पास होती है, कैसे, यूनिक बैक्टीरियल आरआरएनए होता है इनके बॉडी में, ठीक। स्पेशली यहाँ पे देखा जाए distinctly different from the RNA, ठीक। ये आरएनए किसका आरएनए? Archaea and eukarya. Eukarya और आर, आर्किया का जो आरएनए होता है उनसे कैसे होते हैं भैया? वो डिफरेंट होते हैं। कैसे होते हैं? डिफरेंट होते हैं। तो ध्यान देना, इनके अंदर जो हमारा आरआरएनए पाया जाएगा वो यूकैरिया, यूकैरियन आर्किया से क्या होंगे? डिफरेंट होते हैं। अलग ही टाइप का इनके अंदर आरएनए पाया जाएगा। क्या? अलग ही टाइप का इनके बॉडी के अंदर आर आरएनए यानी राइबोसोमल आरएनए देखने के लिए मिलेगा। ये लाइन आप याद रखेंगे, कोई डाउट नहीं करने वाले, ठीक। आगे बोलते हैं फाइला बैक्टीरिया। देखो स्टूडेंट्स, यहां से नंबर फर्स्ट फाइला की बात करें, नंबर फर्स्ट फाइला हमारे पास क्या आता है, हमको बोलते हैं प्रोटियोबैक्टीरिया। तो प्रोटियोबैक्टीरिया के अंदर क्या मिलेगा, यहाँ पे इंक्लूड होते हैं सारे सारे बैक्टीरिया, जैसे एशेरिचिया कोलाई, सल्मोनेला टाइफी, यानी सल्मोनेला जो टाइफी है, एशेरिचिया कोलाई है, और हमारे पास क्या है यहाँ पे लेगिनिला है एंड हेलोबैक्टर है, ठीक। ये सब सारे के सारे लोग कैसे पूरे पाए जाएंगे, they are closely relate to you, यहाँ पे क्या बोलता है यूकैरियोटिक मेम्ब्रेन माइटोकॉन्ड्रिया, यानी यूकैरियोटिक माइटोकॉन्ड्रिया से आसानी से रिलेट करते हैं। कौन कौन? Escherichia coli, Salmonella typhi and बाकी जो अदर हमारे पास पूरे स्ट्रक्चर दिखाई दे रहे हैं, जैसे ये दिखाई दे रहा है जो हमारे पास क्या है स्पेशली ये एशेरिचिया कोलाई है, ठीक, ये क्या है बैक्टीरियम दिख रहा है, ठीक, ये हमारे पास हेलोबैक्टर है, ठीक। तो ये अलग-अलग स्ट्रक्चर्स है बैक्टीरिया का, कितना अच्छा दिख रहा है ना, एकदम रॉकेट जैसा जा रहा है, ठीक। अब देखो यहां से हमारे पास दूसरा आता है जिसको हम बोलते हैं साइनोबैक्टीरिया। क्या बोलते हैं? दूसरा हमारा पास फाइलम है साइनोबैक्टीरिया। इनमें इंक्लूड होते हैं सारे सारे कैसे, फोटोसिंथेटिक ब्लू ग्रीन एल्गी, जानते थे ना फोटोसिंथेटिक ब्लू ग्रीन एल्गी, उन्हीं को हम लोग क्या बोलते हैं, बोलता है यहाँ पे सारे सारे लोग, अ, प्रेजेंट होंगे, all photosynthetic blue green bacteria which product, और यहाँ पे प्रोड्यूस करते हैं क्या क्या, स्पेशल ऑक्सीजन गैस। कैसे करेंगे भैया, क्योंकि इनके अंदर क्या कार्बन डाइऑक्साइड प्लस हमारे पास क्या वाटर गिव्स अस क्या बनाएगा, हमारे पास यहां से बन जाएंगे क्या, हमारे पास ऑक्सीजन का फॉर्मेशन हो जाएगा, और इनके अंदर क्या बनेगा, स्पेशली फॉर्म होता है क्या, सी एस थ्री, सॉरी कर लो C S three C H two O H का फॉर्म बन जाएगा, ठीक, जो आगे चल के टूट जाता है, ठीक। इसको हम लोग छोड़ देते हैं, ये हमको अभी नहीं पढ़ना है, वैसे हम कभी डिटेल आएंगे तो इसके बारे में बताएंगे आपको, जब डिटेल साइनोबैक्टीरिया पढ़ाएंगे तब, ठीक। तो ध्यान देना साइनोबैक्टीरिया दूसरा फाइलम है। ये सारे सारे जितने भी फोटोसिंथेटिक ब्लू ग्रीन बैक्टीरिया होते हैं वो सारे सारे कहाँ पाए जाएंगे, साइनोबैक्टीरिया के अंदर पाए जाएंगे। जैसा ये स्ट्रक्चर्स आपको दिखाई दे रहा है, ये कॉलोनी के फॉर्म में लोग रहते हैं। कैसे? कॉलोनी के फॉर्म में लोग रख-, रहते हुए दिखाई देंगे। आगे बोलता है यहाँ पे you bacteria, कैसे? तो अगला तीसरा है you bacteria, बोलता है इनमें इंक्लूड होते हैं क्या, स्पेशली हमारे टिटनस होते हैं। टिटनस जानते हो ना, टिटनस हो जाता है जब कोई चु-, मूर्छा यानी जंग लगा हुआ, और जब कोई भी लोहा हमारे बॉडी के अंदर चला जाता है, टूट जाता है या फिर चोट लग जाए, कट जाता है, हमको टिटनस होता है, वहां पे जो टिटनस वाले लोग हैं वो भी पाए जाएंगे। टिटनस होगा यहाँ से, यहाँ पे बोटोलिज्म होगा वो भी होगा, बैसिलस हमको देखने को मिल जाएगा, ठीक। यहाँ से माइकोप्लाज्मा मिल जाता है, ठीक। तो आपको देखिए माइकोप्लाज्मा यहाँ पे है, ये हमारा माइकोप्लाज्मा के स्ट्रक्चर्स है। कैसे माइकोप्लाज्मा के स्ट्रक्चर्स हैं, ये हमारे पास किसका है, ये हमारे पास आपको दिखा रहा है टिटनस है, किसका, टिटनस का स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है। और जो ये स्ट्रक्चर है कैसा है, ये हमारे पास बैसिलस का स्ट्रक्चर है जो you bacteria को कवर करता है, ठीक। आगे बात करते हैं स्टूडेंट्स, हमारे पास दूसरा है यहाँ पे क्लेमिडिस की बात करते हैं। तो क्लेमिडिस में देखा जाए तो हमारे पास क्या मिल जाएंगे, इंक्लूड पैरासाइट्स, इनमें सारे सारे पैरासाइट्स होते हैं, जैसे हमारा जियार्डिया होगा, ठीक, और हमारे पास क्या होगा यहाँ पे, और चिलमीडिया होगा, जैसे एच डी, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, एस टी डी बोलते हैं। तो ये देखो हमारे पास क्या है, वो हमारा जियार्डिया है, ये हमारा क्या है, ये हमारा जियार्डिया देखा है, ठीक, ये हमारा जियार्डिया के स्ट्रक्चर्स है। ये हमारे पास क्या है, और यहाँ पे इसको बोलते हैं चलम, चलमाइडिया, चलमाइडिया एंड जियार्डिया, ये दो हमारे पास क्या है, ये चलने वाले होते हैं लोकोमोटरी ऑर्गन, ये सारे सारे क्या हमारे फाइब्रिल दिखाई दे रहे हैं, जिसकी वजह से क्या करता है, लोकोमोशंस करेगा, ठीक। और ये इसका फैजिला दिखाई दे रहा है, ये वाला फैजिला है। आओगे B.Sc. 3rd Year में तो आपको पढ़ाया जाएगा डिटेल इसके बारे में, किसके अभी फ़र्स्ट ईयर में पढ़ाया जाएगा Zoology में, ठीक। तो ये चीज ध्यान देना। और दूसरा क्या है, यहाँ से स्पायरो की बात कर रहा है, तो स्पेरो और किट्स की बात करें तो स्पेरो किट्स जो होते हैं उनमें क्या, इस जितने भी हमारे स्पाइरल बैक्टीरिया होते हैं, यानी स्पाइरल मतलब रिंग वाले बैक्टीरिया होते हैं, उनमें पाए जाते हैं। जैसे हमारे पास और जितने भी लिम्फ डिजीज होते हैं, बॉडी में जितने होने वाले केसेस हैं, जैसे स्पाइरल देख रहे हो ना, ये कैसे हैं, स्पाइरल की बात कर रहा है, यानी ये स्पाइरल मतलब मुड़ावदार जितने भी स्ट्रक्चर्स होते हैं उनकी बात कर रहे हैं, ये हमारे बॉडी के अंदर पाया जाएगा, ठीक। तो आपको ये, अ, पॉइंट्स मिलेंगे चार पांच जिसके बारे में हमने देखा, ठीक। नंबर थर्ड, ठीक, यूकैरिया। यूकैरिया डोमेन बोलता है क्या, डोमेन यूकैरिया जो होता है सारे के सारे कैसे होते हैं, इसमें यूकैरियोटिक सेल्स होते हैं। क्या होते हैं, यूकैरियोटिक सेल्स होते हैं। आगे बोलता है यूकैरियोटिक के अंदर इनमें क्या डबल मेम्ब्रेन न्यूक्लियस देखने को मिलेगा, क्या मिलेगा, डबल मेम्ब्रेन न्यूक्लियस मिलेगा। एंड हमारे पास यूकैरिया के अंदर स्पेशली एस्टर लिंकेज मिलता है इनके मेम्ब्रेन के साथ, ठीक। आगे बोलता है जो लिंकेज होते हैं वो फॉर्मेड होते हैं किसमें, अनब्रांचेज फैटी एसिड चेन से, अनब्रांचेज फैटी एसिड चेन एंड यहाँ पे ग्लाइकॉल पाया जाएगा देखने के लिए, ठीक। एंड हमारे पास क्या सेल वॉल होते हैं किसमें, यूकैरिया के अंदर क्या होंगे, यूकैरिया के अंदर सेल वॉल होते हैं जो कंटेन होते हैं किसके, यहाँ पे पेप्टिडोग्लाइकॉन के बने होंगे। एंड यहाँ पे जो सेल वॉल होते हैं वो सेलुलोज के भी डिजाइन होते हैं, सॉरी यहां से हमारे पास जो सेल वॉल होगा वो यूकैरिया के अंदर नो पेप्टिडोग्लाइकॉन, नहीं पेप्टिडोग्लाइकॉन नहीं पाया जाएगा, किसका पाया जाएगा, वो सेलुलोज का पाया जाएगा, यानी C six H ten O, O six, ठीक, वो फाइव कर लो, वो फाइव, ठीक, इसका पाया जाएगा क्या हमारे पास यूकैरिया के अंदर पाया जाने वाला सेल वॉल। यहां पे पेप्टिडोग्लाइकॉन नहीं देखने के लिए मिलेगा, ठीक, किसका मिलेगा? ग्लिसरॉल मिलेगा। यहाँ से ध्यान देना, हमारे जो स्पेशली स्ट्रक्चर दिख रहे हैं वो किसके मिलेंगे? ग्लिसरॉल के मिलेंगे। तो ग्लिसरॉल हमारे पास होगा, ठीक, फैटी एसिड एंड ग्लिसरॉल हमको देखने के लिए मिलेगा। यहाँ से पेप्टिडोग्लाइकॉन के स्ट्रक्चर देखने के लिए नहीं मिलेंगे, ये चीज आपको याद रहे। आगे बोलता क्या है यहाँ पे हमारे पास इनकी जो बॉडी होती है वो एंटीबैक्टीरियल एंड एंटीबायोटिक्स के प्रति काफी सेंसिटिव होती है। ये चीज आप याद रखना कि जो हमारे पास जितने भी यूकैरिया के सेल्स होते हैं वो सारे के सारे यूकैरिया सेल्स किसी भी एंटीबॉडीज एंटीबायोटिक्स के प्रति काफी सेंसिटिव दिखाते हैं। जैसे मेरे पास ये बैक्टीरिया, ये छोटे-छोटे हमारे क्या हैं, और पैरासाइट्स हैं, ये पैरासाइट्स हो गया, ये यूग्लिना हो गया, ये हमारा प्लाज्मोडियम हो गया, ये हमारा ट्रिपेनोसोमा हो गया, ये मशरूम हमारा हो गया, और ये हमारे एनिमल सेल्स हो गए। ठीक, आगे बोलता है किंगडम you of Eukarya, तो इनमें स्पेशली यहाँ पे किंगडम में फोर किंगडम रखे गए हैं। पहला पैरासाइट्स की बात, सॉरी प्रोटिस्टा की बात करते हैं। प्रोटिस्टा कैसा होगा? सिंगल सेल यूकैरियोटिक्स होते हैं। कैसे? सिंगल सेल यूकैरियोटिक्स होते हैं। एंड ये कहाँ पाए जाएंगे? हमारे भूमि पे पाए जाएंगे, वाटर में होंगे। ठीक, ये चीज ध्यान देना। और किसी ऑर्गेनिज्म के साथ साथ हमको इनसाइड देखने के लिए मिल जाएंगे। इनमें पैरासाइट्स इंक्लूड होता है, जैसे यूग्लिना, अमीबा एंड हमारे पास यहाँ से पैरामीशियम। ये लोग भी इसी प्रोटिस्टा के अंदर, इनको एनिमल लाइक प्रोटिस्टा बोला जाता है। ठीक, आगे बात करते हैं यहाँ पे फंजाई, ये कैसे होंगे? ये यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर दोनों ऑर्गेनिज्म के रूप में जाने जाते हैं। ठीक, इनमें यूकैरियोटिक जो सेल्स होते हैं, कैसे यूकैरियोटिक सेल्स टाइप देखने के लिए मिलेगा। ठीक, लेकिन यहाँ पे मोड ऑफ जो न्यूट्रिशन होता है वो एब्जॉर्प्शन के फॉर्म में होगा, एब्जॉर्ब के फॉर्म में होगा। और इसमें सारे सारे जो फंगी होते हैं वो इंक्लूड होते हैं, जैसे हमारा मशरूम हो जाएगा, ठीक, एंड हमारे पास ब्रेड मोल्ड हो जाएंगे, वाटर मोल्ड हो जाएंगे, ईस्ट सेरावेसी हो जाएगा। ये सब कहाँ रखे जाएंगे? फंगस के फॉर्म में रखे जाएंगे। आगे बोलते हैं प्लांटी, प्लांटी हमारे पास पाया जाएगा। बोलता है यार multicellular organism, eukaryotic cells, Plantae जो होंगे वो इंक्लूड कराएंगे स्पेशल सभी सभी, चाहे वो हमारा फ्लावरिंग प्लांट हो, जिम्नोस्पर्म्स हो, चाहे फर्न हो, मासेस हो, सबके सब के सब पाए जाएंगे कहाँ पे? इसी प्लांटी किंगडम के बेसिस में। आगे बात करता है एनिमिलिया, एनिमिलिया भी होगा किसके फॉर्म में? एनिमिलिया जो होता है वो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म है, वो यूकैरियोटिक सेल्स है। ठीक, इनमें इंक्लूड होता है सारे सारा कौन? स्पंज पाया जाएगा, जेली फिश पाया जाएगा, कॉस पाए जाएंगे, फिशेस होंगे, वॉर्म होंगे, इंसेक्ट होंगे एंड वर्टिब्रेट्स के कॉर्डेक्स और एम्फीबिया भी देखने के लिए मिल जाएगा। ये पॉइंट्स आपको याद रहे। ठीक, तो हमारा छोटा सा रहा डोमेन हमारा लास्ट यूकैरियोटा। यदि कहीं भी आ, लिखने में यदि गलती हुई होगी या फिर बोलने में कहीं पॉइंट छूटा होगा तो उसके लिए हम क्षमा चाहते हैं, क्योंकि हो सकता है कभी-कभी किसी चीज़ में ध्यान नहीं जाता है। एक बार ऐसे हुआ था किसी वीडियो में कि लिखा कुछ और था, मैंने पढ़ लिया कुछ और, ठीक, ध्यान नहीं गया, ठीक। और ध्यान जाने का मतलब क्या है कि स्पेशली कभी-कभी माइंड में क्या होता है कि वो चीज़ दिखता ही नहीं है, हम लोग उसी फ्लो में कुछ निकल जाता है और बच्चे कमेंट करते हैं सर ये चीज़ हो गया। तो ध्यान दीजिएगा कभी-कभी मिस्ट-, मिस्टेक हम लोग से भी हो जाती है, ठीक, लेकिन हम लोग ध्यान देते हैं कि मिस्टेक हो ना, बट इंसान ही है, कभी-कभी गलती तो हो ही जाता है। मिलते हैं अगले क्लास में लेके लिए आपके लिए एक नया पूरा फ्रेश वीडियो। तब तक के लिए आप सभी से विदा लेते हैं। जय।